कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट्स को, जितने भी हमारे यूट्यूब फैमिली मेंबर्स हैं, उनको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आपने अच्छे से अपना दिवाली का दीपावली में एंजॉय किया होगा। अब आगे की जो अपने आईसीआर के लिए यदि आप इस चैनल पे हो तो आईसीआर में अभी जो प्रोसेस होने वाला है, जिनको काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने इस साल आईसीआर का एग्ज़ाम देके 2023 के काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट किया है, तो उसमें से काफ़ी स्टूडेंट्स को सीट मिल चुका है, काफ़ी स्टूडेंट्स को सीट अभी तक नहीं मिला है। तो काफ़ी कन्फ्यूजन्स क्रिएट हो रहे हैं, जिनको सीट नहीं मिला उनको डर लग रहा है कि मुझे सीट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अभी सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि जिनको अभी तक सीट नहीं मिला है तो अभी आपका काउंसलिंग प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। टोटल आपके पाँच राउंड्स होते हैं, जिसमें अभी केवल दो राउंड हुए हैं, ठीक है। तो आपको यदि सीट नहीं मिला है तो घबराना नहीं है, क्योंकि अभी भी आपका तीन राउंड पेंडिंग है। ओके, अब ऐसा नहीं है कि आईसीआर सभी को फर्स्ट राउंड में सीट दे देगा, सेकंड राउंड में सीट ही नहीं देगा। तो आपको धीरज रखना है, ठीक है। जब तक आप काउंसलिंग में बने रहोगे, काउंसलिंग के अंतिम फेज तक अभी आप टिके रहोगे, तो कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई कोर्स है आईसीआर का गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन आपको मिल जाएगा। उस चैनल पे आपको काफ़ी वीडियोस भी मिल जाएंगे, हमारे रेगुलर वीडियोस भी आते हैं, ठीक है, इसके रिगार्डिंग। तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसी चैनल पे मिल जाएगी, चाहे आप यूजी के स्टूडेंट्स हो, चाहे आप पीजी के स्टूडेंट्स हो, चाहे आप पीएचडी के स्टूडेंट हो, ठीक है। तीनों स्टूडेंट्स को यहाँ पे कंप्लीट काउंसलिंग प्रोसेस, कहाँ सीट वेकेंट है, कितना सीट बचा हुआ है, कौन से कॉलेज में कितना सीट बचेगा, लास्ट में सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी, जहां तक काउंसलिंग प्रोसेस एंड नहीं हो जाए। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले, सारी वीडियोस में सब इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले आए। तो सबसे पहले यहाँ पे इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं, जो मेन टॉपिक इस वीडियोस का है वो ये है कि जिन स्टूडेंट्स को, ठीक है, यहाँ पे ICAR UG की बात करेंगे तो जिन स्टूडेंट्स को सीट मिल चुका है, उन्होंने अपग्रेडेशन किया है, तो उसका जो अपग्रेडेशन का प्रोसेस है वो काफ़ी स्टूडेंट्स कन्फ्यूजन्स में रहते हैं कि भैया मुझे अपग्रेड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। इसकी टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको अपग्रेडेशन को लेके कोई भी डाउट्स नहीं रहेंगे। साथ ही साथ उन स्टूडेंट्स की भी बात करेंगे। दो नंबर टॉपिक हम इस पर डिस्कस करने वाले हैं कि जिनको सीट नहीं मिला है, ठीक है, जिनको सीट नहीं मिला है उनको कब तक वेट करना होगा, कब तक उनको सीट मिलने के चांसेस है। ओके, सारी प्रोसेस की हम बात करेंगे। थर्ड राउंड, मतलब अभी तक आपका एक दो राउंड आपका कंप्लीट हो चुका है, तो थर्ड राउंड का रिजल्ट है वो कब तक आएगा ये भी हम डिस्कस करेंगे। उसके साथ ही साथ हम बात करेंगे यदि थर्ड राउंड में आपको सीट मिलता है तो आगे आपका कौन सा प्रोसेस होने वाला है और कब तक थर्ड राउंड का रिजल्ट आएगा, सारी प्रोसेस ओवरऑल हम इसमें बात करें तो ICAR UG के काउंसलिंग का थर्ड राउंड तक सारे प्रोसेस का आपको इस वीडियो में सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो वीडियो को अंत तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जिन स्टूडेंट्स को सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सीट अभी तक मिला नहीं है, तो आपको सिर्फ धीरज रखना है, ठीक है। अभी भी आपका काउंसलिंग का दो चार राउंड टोटल होंगे और उसके बाद में भी आपका सीट वेकेंट रहता है तो मोपअप राउंड करवाया जाता है, ठीक है। मोपअप राउंड में कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा इसका अलग से मैं वीडियो बना दूंगा। सब थोड़ा सा ऊपर ऊपर से बताता है कि मोपअप राउंड में वो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे जिनको अभी तक सीट नहीं मिलेगा। मतलब चार राउंड में यदि आपको सीट नहीं मिलता है तो आप डायरेक्ट मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। उसके बाद जिन स्टूडेंट्स ने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था, किसी वजह से फर्स्ट राउंड में नहीं रजिस्ट्रेशन कर पाए, तो वो मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पे बेनिफिट क्या होगा मोपअप राउंड में? मोपअप राउंड में बेनिफिट ये होगा कि जो चार राउंड तक सीट अलॉटमेंट हो जाएगी जिन स्टूडेंट्स को, वो स्टूडेंट्स मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इससे बेनिफिट आपको होता है क्योंकि आपका यदि फर्स्ट राउंड में आपने देखा होगा तो फर्स्ट राउंड में यदि किसी स्टूडेंट्स को सीट मिलता है तो अपग्रेड कर देता है। मतलब काफ़ी स्टूडेंट लगभग मान के चल सकते हो कि एटी परसेंट स्टूडेंट्स हैं वो सीट लेते ही नहीं है, ठीक है, वो अपग्रेडेशन में लगा देता है। तो इसकी वजह से जो न्यू स्टूडेंट है, जो नया स्टूडेंट है जिसकी रैंक थोड़ी सी हाई है, उनको सीट अलॉटमेंट नहीं हो पाता है, लेकिन उनको मोपअप राउंड तक सीट मिल जाएगा। तो आपको धीरज रखना है, काउंसलिंग के अंतिम फेज तक आपको बने रहना है, ठीक है। बाकी आपको चैनल पे इंफॉर्मेशन मिलता रहेगा। अब थर्ड राउंड का रिजल्ट है वो कब तक जारी किया जाएगा, ऑफिशियल वेबसाइट पे चलो एक बार हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे हम ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यूजी के लिए एक नोटिस दिया गया था कुछ दिन पहले, जिसमें आपका फिर से काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो चेंज किया था। यहाँ पे आपका सेकंड राउंड का रिजल्ट है वो आठ तारीख को रिलीज़ किया था। ओके, इसके बाद में आपका जो प्रोसेस है पंद्रह सोलह, ठीक है, सोलह तारीख तक इसका प्रोसेस है सेकंड राउंड का चलता रहेगा। तो आपको कब तक वेट करना है, आपका रिजल्ट है वो थर्ड राउंड को बीस तारीख को आएगा। ओके, तो बीस तारीख तक आपको वेट करना है थर्ड राउंड का। I hope ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। तो जिनको अभी तक सीट नहीं मिला है वो थर्ड राउंड का इंतजार करेंगे, किस डेट तक, बीस डेट तक, ठीक है, बीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को शाम पाँच बजे तक। हालांकि ये थोड़ा ऊपर नीचे होगा, तो तीन बजे तक आपको, सॉरी पाँच बजे तक आपको वेट करना है बीस तारीख को। ओके, तो ये चीज़ समझ में आ गई। उसके बाद में आगे का प्रोसेस होंगे, सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह, फीस पेमेंट वगैरह, वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा, सारे प्रोसेस आपकी होने वाले हैं। तो यहाँ पे अभी तक सेकंड राउंड चल रहा है। अब लगभग तेरह तारीख आपको सभी स्टूडेंट्स को पता तेरह तारीख हो चुकी है, तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है वो चौदह तारीख तक कंप्लीट होगा, पेमेंट प्रोसेस होगा सोलह तारीख तक। उसके बाद में आपका ऑनलाइन फिजिकल रिपोर्टिंग होगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है। तो I hope third round का रिजल्ट है वो बीस तारीख आएगा, बीस तारीख तक आपको वेट करना है। अब चलिए एक बार हम फिर बात करते हैं जिन स्टूडेंट्स को सीट मिला है और उन्होंने अपग्रेडेशन में लगाया है, ठीक है। अब काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनको सीट मिल चुका है, तो जिनको सीट मिलता है उनको इस तरह से सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जैसे रैंक कार्ड आ गया, रजिस्ट्रेशन, उसका फॉर्म, अलॉटमेंट लेटर, ठीक है। जैसे सीट अलॉटमेंट होगा तो यहाँ पे एक अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन आएगा, उसके बाद एडमिशन पेमेंट के ऑप्शन आएगा, एडमिशन सीट लेने का ऑप्शन आएगा, और उसके साथ ही साथ कैंसिल एडमिशन का ऑप्शन आएगा। सारी चीज़ों का मतलब क्या है वो एक बार हम समझा देते हैं। एडमिशन का लेटर, एडमिशन लेटर का मतलब ये होता है कि आपको जब सीट अलॉटमेंट रहता है तो उस यूनिवर्सिटी का एड्रेस उस कौन सा यूनिवर्सिटी आपको अलॉट हुई है वो सारी चीज़ें उसमें दिखाई देती है, ठीक है। और कौन सा कोर्स मिला है, जैसे हम इसको जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक लेटर आपके पास आएगा, यहाँ पे देखो सब चीज़ें दिखाई देंगी, क्या क्या चीज़ें दिखाई देंगी यहाँ पे देखो ये चीज़ आपको दिखाई देंगी जिसमें कौन सा यूनिवर्सिटी आपका यूजी स्टूडेंट्स है तो यूजी दिखाई देगा, कोर्स कौन सा है तो कोर्स आपको दिखाई देगा, कौन सा इंस्टीट्यूट या कौन सा गवर्नमेंट कॉलेज मिला है तो वो यहाँ पे आपको शो अप होगा। उसके बाद में आपने दस हज़ार पेमेंट किया तो पेड दिखाई देगा और उस पर राउंड सेकंड, उसके बाद आपको व्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप व्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। देखो इनको लगभग सोलह हज़ार के अप्रोक्स रैंक पे एससी कैटेगरी स्टूडेंट्स को हॉर्टिकल्चर मिला है, वो कौन सा यूनिवर्सिटी मिला है वो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो, एग्रीकल्चर दापोली इनको सीट अलॉटमेंट हुई है सेकंड राउंड में, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है। तो ये आपका अलॉटमेंट लेटर हो गया। उसके बाद में हम बात करें फिर से अलॉटमेंट लेटर के बाद, ठीक है, जैसे आप इस पे डैशबोर्ड पे आओगे तो इसका अलॉटमेंट लेटर आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद में आपका एडमिशन पेमेंट, ठीक है। एडमिशन पेमेंट यदि आपने दस हज़ार पेमेंट करना होता है, दस हज़ार का पेमेंट का मतलब हो गया कि आपको यहाँ पे देखो जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होगा, एक बार आपको पेमेंट करना है, दो बार आपको पेमेंट यहाँ पे नहीं करना है, एक बार ही, ठीक है। जैसे आपने फर्स्ट राउंड में पेमेंट दस हज़ार किया तो ऑटोमेटिकली आपको सेकंड राउंड में भी यहाँ पे दस हज़ार पेमेंट कंप्लीट प्रोसेस दिखाएगा। आपको दो बार दस हज़ार पेमेंट नहीं करना है। जब आप एक बार पेमेंट कर दोगे तो ये चार राउंड तक यही पेमेंट आपका अपग्रेडेशन होता रहेगा, ठीक है। पेमेंट आपको बार बार फीस पेमेंट आपको नहीं करनी है। और जैसे आप फीस पेमेंट कर दोगे तो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और यहाँ पे जीरो जीरो पेमेंट हो जाएगा। और यदि आपने दस हज़ार मान लो कि सेकंड राउंड में किसी को पहली बार सीट मिलती है, दस हज़ार पेमेंट यहाँ पे नहीं करोगे तो वो यहाँ पे आपको दस हज़ार पे करने के लिए बोलेगा, जो आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो इस ऑप्शन का भी आपको एडमिशन पेमेंट का भी आपको समझ में आ चुका है। अब यहाँ पे एडमिशन सीट फीस का, ठीक है, इस पर आप क्लिक करोगे तो ये उन स्टूडेंट्स को यहाँ पे करना है। देखो यहाँ पे जिन स्टूडेंट्स को सीट चाहिए, ठीक है, मतलब जो यूनिवर्सिटी अलॉट हुई है उसी में इनको एडमिशन लेना हो तो यहाँ पे एक आपकी ईमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा और ओटीपी देने के बाद फिल करने के बाद इसे सबमिट कर देना, जिससे क्या होगा कि आप आगे के राउंड्स की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे और वही सीट आप लेना चाहते हो और उसी में आपका एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो इन स्टूडेंट्स ने देखो फीस नहीं किया है, इसका मतलब इन्होंने अगले राउंड के लिए छोड़ दिया है, अपग्रेड कर दिया है, ठीक है। उसके बाद में इनको थर्ड राउंड की रिजल्ट का वेट करना है, ओके। तो ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है। तो फीस वो स्टूडेंट्स करेंगे जिनको वही सीट लेना हो, जैसे इनको दापोली का कॉलेज मिला है, हॉर्टिकल्चर कोर्स मिला है, तो इनको एग्रीकल्चर चाहिए तो ये वेट करेंगे, ओके। या यदि उनको एग्रीकल्चर नहीं मिलता है उनकी रैंक पे तो आपको फिर से दापोली ही मिल जाएगा, तो इसको लिए ये अपग्रेड किया है, वेट कर रहे हैं। तो इसलिए आपको समझ में आ गया होगा ये फीस उनको करना है जिनको सीट लेना है, जिनको सीट नहीं लेना है वो ऐसे ही फीस पे नहीं क्लिक करेंगे। ये चीज़ आपको ऑप्शन समझ में आ गया। अब उसके बाद में हम बात करेंगे एडमिशन हो गया, उसका कैंसिल एडमिशन। कैंसिल एडमिशन का क्या मतलब है, ठीक है। कैंसिल एडमिशन का मतलब है यदि आप एडमिशन नहीं लेना चाहते, मान लो कि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन्हें नीट का प्रिपरेशन करना है, वो चाहते थे कि उन्हें टॉप कॉलेज मिले लेकिन उन्हें टॉप कॉलेज नहीं मिला, तो वो अपना एडमिशन कैंसिल कर देंगे। जिसे कैंसिल जैसे ही करेंगे तो आपका ये दस हज़ार जो पेमेंट किया है वो पेमेंट आपको वापस रिटर्न हो जाएगा, उसमें से नौ हज़ार वापस हो जाता है, ठीक है। तो ये कैंसिल पेमेंट पर आपका क्लिक करोगे तो आप सारे जितने भी काउंसलिंग के राउंड्स हैं आईसीआर के उससे आप बाहर हो जाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ चुकी है। कैंसिल का मतलब क्या होता है कि आईसीआर के जितने भी कोर्सेस है उससे आप बाहर हो जाओगे यदि आपने कैंसिल एडमिशन लिया और आपका पेमेंट प्रोसेस है वो वापस आ जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी है, मैंने सारे टॉपिक पे डिस्कस किया। अब लास्ट टॉपिक जो बचा है वो है अपग्रेडेशन का, ठीक है। अपग्रेडेशन का क्या मतलब होता है, तो अपग्रेडेशन का मतलब ये होता है कि जैसे जिन स्टूडेंट्स को मान लीजिए इनको फर्स्ट में मिला था, इनको फॉरेस्ट्री मिला था फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में इनको हॉर्टिकल्चर मिला, इनको अकोला दापोली का कॉलेज मिला, तो इनका एक बार जो है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। जैसे इन्होंने जो चॉइस प्रेफरेंस किया है, ठीक है, हमारे पेड काउंसलिंग के स्टूडेंट है, तो इनकी चॉइस फिलिंग हमने ही की है, ठीक है। तो इनको हॉर्टिकल्चर मिला है और वो कौन सा दापोली का कॉलेज मिला है, तो चलिए एक बार इनको कौन सा कॉलेज कहाँ पे मिला है वो हम एक बार देख लेते हैं। तो हॉर्टिकल्चर कोर्स इनको मिला है और दापोली इनको कॉलेज मिला है, ओके। तो यहाँ पे हम एक बार चेक करेंगे दापोली कॉलेज इनको कितने नंबर का सीक्वेंस मिला है। आप भी अपना देख सकते हो कि कहाँ पे आपको कॉलेज मिला है, ओके। तो यहाँ पे देखो इनको 44 नंबर पे जो कॉलेज है, इंस्टीट्यूट है, वो दिया हुआ वो मिला है। ये चीज़ समझ में आ गया। अब मान लीजिए आपका इनका सेकंड राउंड का रिजल्ट पे इनको 44 नंबर का चॉइस प्रेफरेंस मिला है, इनके ऊपर इनके पास फिर से हॉर्टिकल्चर की काफ़ी कॉलेज है, दो तीन कॉलेज है, उसके बाद एग्रीकल्चर की सारी कॉलेजेस है, ठीक है। जैसे ऊपर इनका है रानी लक्ष्मीबाई हो गया, बिहार एग्रीकल्चर सांभोर हो गया, और उसके बाद doctor Rajendra Prasad central agriculture university, ठीक है। तो 41 तक इनका हॉर्टिकल्चर है। अब ये चाहते हैं कि इनको एग्रीकल्चर कॉलेज मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने जैसे ही अपग्रेड किया, तो अपग्रेड करोगे तो आपको नीचे वाले सीट से कोई मतलब नहीं है, नीचे वाला जितने भी सीट है वो आपको नहीं मिलेंगे। हमेशा आप अपग्रेड करते हो तो ऊपर वाला कॉलेज ही आपको मिलता है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ चुकी है कि नीचे वाला कॉलेज यदि आपको नहीं मिलेगा, ऊपर अपग्रेड करने पे ऊपर वाले कॉलेज में आपको जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और समझिए, जैसे इनको अभी मिला है, क्या मिला है, अकोला हॉर्टिकल्चर में, सॉरी दापोली में इनको मिला है हॉर्टिकल्चर। तो अभी इनको जब आगे राउंड्स होंगे, थर्ड फोर्थ राउंड तक यदि वेट करते हैं तो इनको एग्रीकल्चर कोर्स मिल ही जाएगा, ओके। यहाँ पे उनके सारे एग्रीकल्चर कोर्स हमने लगा रखे हैं, एग्रीकल्चर कोर्स के जितने भी कोर्स है, तो इनको फाइनली फोर्थ राउंड तक इनको एग्रीकल्चर मिलने के चांसेस है। हालांकि वो कट ऑफ पे भी डिपेंड करता है, इनका सोलह हज़ार के लगभग एस सी से सोलह हज़ार तक रैंक है। तो यदि आप ये एग्रीकल्चर तक जाएंगे तो एग्रीकल्चर तक इनको वेट करना है, ओके। तो सोलह तक सॉरी इनको अभी वेट करना होगा, ठीक है। मतलब जैसे कि इनको ऊपर की कॉलेजेस चाहिए तो इनको वेट करना होगा, ओके। तो ये चीज़ हो गया। हमेशा अपग्रेडेशन करते हो तो आप तभी अपग्रेडेशन करें जब आपको लगता है कि आपकी ऊपर वाले जो कोर्सेस है, जैसे कि मान लीजिए किसी स्टूडेंट्स को एग्रीकल्चर मिल जाता, मान लो उड़ीसा एग्रीकल्चर मिल जाता है, अब उनको उनको लगता है कि मुझे ऊपर वाला कॉलेज भी मिल जाएगा, मेरी रैंक अच्छी है, अभी दो राउंड और अभी बचे हुए हैं, ठीक है, तो मैं अपग्रेड कर सकता हूँ, तो वो अपग्रेड ज़रूर करें, क्योंकि ये ऊपर की कॉलेज आपकी अच्छी है और उनमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप अपग्रेड करें, ठीक है। तो अपग्रेड करेंगे तो आपको बेनिफिट हो जाएगा, ये तो आपको फिर से वही कॉलेज मिल जाएगा या ऊपर के कॉलेज आपको मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप अपग्रेड करोगे तो पिछले वाले कॉलेज है, जैसे मान लो कि दूसरा इंस्टीट्यूट आपको अलॉट होता है तो आपको पीछे वाला कॉलेज छोड़ना पड़ेगा, मतलब दोनों कॉलेज आप में, दोनों कॉलेज में आप एडमिशन नहीं ले सकते, किसी एक कॉलेज में ही आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन मैंने कर दी है, इसके बाद कोई डाउट नहीं रहा होगा। यदि आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपके कोई भी डाउट है वो नहीं रहेंगे। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। यदि आप चैनल पे नए हो डियर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी अपडेट्स है वो मिलती रहती है।